हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Tayari Success ke में। दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में 5th semester history honours के कोर पेपर 11 का syllabus को डिस्कस करेंगे। दोस्तों ये जो syllabus है आप लोगों के लिए बहुत बहुत इम्पोर्टेंट है और 5th semester का सबसे ज़्यादा स्कोरिंग syllabus है, ठीक है। यानी जो कोर 11 है ये आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहेगा। तो दोस्तों आप लोग को पूरा समझना है डिटेल्स में कि आपको ये जो कोर 11 है इसका syllabus क्या है। दोस्तों पूरा ही syllabus आपको हिंदी में मिल जाएगा और ये जो पीडीएफ है मैं आपको Telegram चैनल में शेयर कर दूंगा। Telegram ग्रुप का जो लिंक है वो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप लोग Telegram ज्वाइन कर लीजिए और वहाँ से ये पीडीएफ पा सकते हैं। अपने पास ये पीडीएफ जरूर रखिएगा ताकि आप लोग समझ सके, है ना, कि कौन-कौन सा आपका syllabus है। बाकी पूरा वीडियो को देखिएगा, वीडियो को देखने से आप लोगों का पूरा अंडरस्टैंडिंग बिल्ड हो जाएगा, ठीक है। तो क्या है, कोर 11 का है, ठीक है। कोर 11 में दोस्तों हम लोग का syllabus है भारत का इतिहास 1885 से लेकर के 1950 तक। दोस्तों ये जो 1885 है ये कांग्रेस की स्थापना है, ठीक है। कांग्रेस की स्थापना से लेकर के हम लोग को संविधान निर्माण तक का इतिहास कोर 11 में पढ़ना है, ठीक है। क्या बोले दोस्तों, कांग्रेस के इतिहास से लेकर के हम लोग को संविधान निर्माण तक की पूरा प्रक्रिया, पूरा टाइम ड्यूरेशन को पढ़ना है इस बार, ठीक है। तो हम लोग का स्टार्टिंग भी होगा जिसमें यूनिट 1 में है 1919 तक राष्ट्रीय आंदोलन, यानी पहले से लेकर के 1919 तक का जो आंदोलन हुआ था जलियांवाला बाग हत्याकांड वाला, वहाँ तक का पूरा इतिहास को यूनिट 1 में पढ़ना है। उसमें सबसे पहला क्या चीज़ मेंशन है, ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ठीक है। तो पहला है भारतीय राष्ट्र कांग्रेस का गठन। दोस्तों हम लोग इससे पहले जो हम लोग पढ़े थे ना syllabus, उसमें हम लोग का जो कोर 9 वाला पार्ट था, ठीक है, उसमें हम लोग लास्ट तक पहुंचे थे कांग्रेस के या तक, ठीक है, लेकिन उसमें कांग्रेस नहीं पूछा गया था, ठीक है। बहुत लोग कमेंट कर रहा था कि सर हम आप कांग्रेस वाला काहे नहीं पढ़ा रहे थे, क्योंकि दोस्तों कांग्रेस वाला जो यहाँ पर स्थापना है वो यहाँ के लिए इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो भारतीय राष्ट्र कांग्रेस की गठन, ठीक है, और गठन होने के बाद दोस्तों 1907 में, 1907 में कांग्रेस में आंतरिक फूट के कारण नरमपंथी और उग्रपंथी दो विचारधारा में टूट गया था कांग्रेस, ठीक है। उसके बाद बहुत सारा इन लोगों के बीच कार्य हुआ, सभी अपने अपने हिसाब से कार्य करते रहे, सभी का भी, सभी का ही एक ही मोटो था, भारत को आज़ादी दिलाना, ठीक है। उसी बीच 1906 में क्या हुआ था दोस्तों, 1906 में स्वदेशी आंदोलन 1905 में बंगाल विभाजन भी हुआ था। दोस्तों बंगाल विभाजन को पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और स्वदेशी आंदोलन को भी हम लोग पूरा डिटेल्स में कवर करेंगे, उसका चिंता मत कीजिए, मैं पूरा कोर्स करवा दूंगा, बस आप खाली पूरा syllabus को समझिए, ठीक है। उसके बाद भारत एवं विदेश में क्रांति। दोस्तों भारत के साथ साथ विदेश में भी क्रांतियां शुरू होने लगी थी स्वतंत्रता आंदोलन के लिए। तो भारत में कौन-कौन से क्रांति हुआ और विदेश में कौन-कौन सा क्रांति हुआ, इसको भी आपको पढ़ना है। उसके साथ साथ भारत में अंग्रेज़ों ने यहाँ पर शिक्षा, प्रेस और रेलवे का इंट्रोड्यूस किया, यहाँ पर स्थापना किया, ठीक है। तो इससे हम लोग को क्या भारतीय अर्थव्यवस्था में क्या फ़ायदा हुआ, इससे क्या प्रॉफिट हुआ, हर चीज़ इसमें भारतीय, भारत में इसका क्या योगदान रहा, पूरा चीज़ को हम लोग को डिटेल्स में पढ़ना है, ठीक है। पहला यूनिट में। दूसरा यूनिट में क्या है, दूसरा यूनिट में है 1919 से राष्ट्र आंदोलन, यानी वहाँ तक जब हम लोग पढ़े ना, वो 1919 के पहले वाला था, जहाँ पर हम लोग कांग्रेस की स्थापना देखे, ये सब जो बंगाल विभाजन देखे, स्वदेशी आंदोलन देखे, वो सब पार्ट देखे। यहाँ से दोस्तों 1919 के बाद वाला है। यहाँ से दोस्तों क्या हो गया था, भारत, भारत के राजनीति पे महात्मा गांधी का मतलब यहाँ पर आ गए थे महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से वापस, और महात्मा गांधी जी अब भारत के राजनीति में पूरा सक्रिय हो गए थे। इसीलिए दोस्तों उनके सिद्धांत और उनके तरीकों को पढ़ना है। उनके सिद्धांत, ऐसा सवाल नहीं आएगा कि महात्मा गांधी के सिद्धांतों का वर्णन करें, हाँ ये सवाल आ सकता है, लेकिन मैं वो क्या सवाल आएगा, कैसा सवाल आता है, पूरा आपको प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन दिखाऊंगा, आप लोग सिर्फ समझते रहिए, ठीक है। तो महात्मा गांधी ने जैसे चंपारण सत्याग्रह किया था, अहमदाबाद मिल माल जो मिल में यह हुआ था, भूख हड़ताल किए थे, वो सब भी काम किए थे। उसके बाद जो मेन उनका जो भारतीय राजनीति में पूरा फेमस हो गए थे वो था खिलाफत आंदोलन, असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन। ये सब पूरा तीनों आंदोलन को दोस्तों डिटेल्स में पढ़ना है। दो एक चीज़ में दोस्तों इसी चैनल पे आपको मिल जाएगा, जिसमें आपको खिलाफत आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन और स्वदेशी मूवमेंट जो हम लोग इससे पहले यूनिट में देखे, ये सब चीज़ आपको इसी चैनल पे मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों क्रांतिकारी और कृषक आंदोलन भी आप लोग को पढ़ना है, ठीक है। उसके बाद 1935 से आंदोलन तक, ठीक है, उसके 1935 से लेकर उन आंदोलन तक का टाइम ड्यूरेशन को पूरा पढ़ना है, जिसमें कांग्रेस और गैर गैर कांग्रेसी प्रांत मंत्रालय का कार्यप्रणाली, यानी कांग्रेस का और गैर कांग्रेसों का अपने प्रांतों के लिए किस प्रकार का कार्यप्रणाली कर रहा था, उनके बारे में पढ़ना है। सांप्रदायिकता राजनीति, यानी जो अंग्रेज यहाँ पर आए और हिंदू मुस्लिम को आपस में लड़वाया, यानी सांप्रदायिकता की राजनीति स्टार्ट हुआ, और उसी टाइम से जो पाकिस्तान की मांग उठी थी, इनको भी आपको पढ़ना है। दोस्तों ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए दोस्तों मैं आप लोगों को एक सवाल पूछता हूँ, अगर आप लोग history के स्टूडेंट है तो ज़रूर बताइएगा, पाकिस्तान की मांग सबसे पहले किसने किया था? आपको कमेंट बॉक्स में आंसर देना है। क्या बोले? पाकिस्तान की मांग सबसे पहले किसने किया था, आपको बताना है, ठीक है। नेक्स्ट है भारत छोड़ो आंदोलन को पूरा डिटेल्स में पढ़ना है दोस्तों, लॉन्ग क्वेश्चन बनता है। नेक्स्ट है सुभाष चंद्र बोस और भारतीय राष्ट्रीय सेना, यानी सुभाष चंद्र बोस ने जो फॉरवर्ड ब्लॉक बनाया, आज़ाद हिंद फौज बनाया और उसका भारतीय राष्ट्र आंदोलन में जो सेना का गठन हुआ, उससे भारतीय राष्ट्र आंदोलन में क्या उनका भूमिका था, सब कुछ पढ़ना है, ठीक है। नेक्स्ट है आप लोगों का क्रिप्स मिशन, ठीक है। क्रिप्स मिशन और कैबिनेट मिशन योजना के तहत भारत में यहाँ पर आज़ादी दिया गया और आज़ादी के बाद दोस्तों यहाँ पर उनको पूरा पूरी एक संविधान निर्माण के बाद भारत को आज़ाद कर दिया गया। भारत का संविधान जो है वो 26 नवंबर 1950 को लागू हुआ, ठीक है। संविधान एक बहुत बड़ा प्रोसीजर से होकर पास हुआ, संविधान सभा के द्वारा संविधान को बनाया गया, ठीक है। दो साल ग्यारह महीना अठारह दिन इनमें समय लगा। हर एक चीज़ हमको डिटेल्स में पढ़ाया जाएगा। जो फोर यूनिट है उसमें विभाजन और स्वतंत्रता के बारे में पढ़ना है। विभाजन और आज़ादी आपको इसमें पढ़ना है। भारत का विभाजन के कारणों का वर्णन करें, विभाजन क्यों हुआ, हर एक चीज़ को मैं आपको पढ़ाऊंगा। और उसके साथ साथ आपको भारतीय संविधान का निर्माण भी आपको पढ़ना है, ठीक है। तो भारतीय संविधान का निर्माण में किस तरह का प्रोसीजर पालन किया गया, सब कुछ आपको पढ़ना है। तो दोस्तों ये आपका कोर इलेवन का ये आपका syllabus है। अगर आपको ये वीडियो समझ में आया है, ठीक लगा है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा है, ठीक है। दोस्तों बाकी आप लोगों का जो कोर ट्वेल्व वाला ये syllabus का वीडियो है वो भी बहुत जल्द आ जाएगा, ठीक है। और उसके बाद डी एस सी वन और डी एस सी टू इसका भी syllabus बहुत जल्द आएगा, क्योंकि बहुत बड़ा syllabus है, इसलिए आपको जल्दी जल्दी कवर करवाना है। और उसके बाद दोस्तों हम लोग को प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देखेंगे और उसके बाद से हम लोग सीरियल वाइज पढ़ना स्टार्ट कर देंगे। सीरियल वाइज मतलब कोर इलेवन आएगा, मतलब कोर इलेवन को भी पढ़ाएंगे, साथ ही साथ कोर ट्वेल्व को भी पढ़ाएंगे। सभी दोस्तों एक साथ चलता रहेगा, डेली भी तो वीडियो आता रहेगा। आप लोगों को क्या करना है, वीडियो को डेली देखना है ताकि एग्जाम के टाइम कोई भी बर्डन ना हो, कोई भी स्ट्रेस ना हो कि मेरा इतना syllabus कवर नहीं हुआ है। तो आप लोग को डेली वीडियो देखना है और इस वीडियो को भी अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।